दोस्तो अगर आपको यी वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमारी वीडियो सब्सक्राइब करें करें हर सीजन में 4000 रुपई पिर्ती एकर की दर से आतिक मदद दे सकती हैं तो कैसे किसान बर देगी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखें एंट तक और वीडियो को किसान को मिलेंगे 4000 रुपाय महीना और बिना ब्याज का लोन मिलेगा तो दोस्तों जानिये क्या है योजना 2019 के चुनाब से पहले मोधी सरकार का किसानों को बड़ा तोपा अब सरकार किसानों को खेती के लिए हर सीजन में 4-4,000 रुपाय पिरती एकड़ की दर्से आर्थिक मदद दे सकती है तो दोस्तों अगर आप किसान है तो आपको मिलेंगे 4000 रुपाय पिरती महीना तो दोस्तों में चारहजार रुपए परती एकर की दर से आर्तिक अधरे दे का कि दे सकती है तो दोस्तों योजना लागु हुने पर ये पैसा सीधे खिसानों के बैंक खाते में भेजाजाएगा इसके सास् golpearn बेंक। तो दोस्तो किसानों को सरकार एक लाग रुपए देगी जिस पे कोई भी ब्याज देना नहीं पड़ेगा जी हाँ दोस्तो सरकार पर इस पार सालाना करीब दो पॉंट तीस लाग कड़ोर पड़ेगा इस में 70,000 करोर की खाद सबसिटी समेट अन्ड चोटे सी स्कीमों में सामिल किये जा सकता है तो दोस्तो तीन राज़ों में मिली हार के बाद मोदी सरकार किसानों को एक बर एक गिसानों को लेकर जादा फिक्र मंद है जी हाँ दोस्तों अब गिसानों को मिलेंगे चार हजार रुपए बिर्ती एकड हर महीने तो दोस्तों अपने इस फैंसले को अंदिम रूप देने के लिए सरकार ने प्रिधान मंतरी काराले पी एमो के साथ साथ नीती आयोक से बैठक बुलाई है माना जा रहा है कि इस फैंसले को ऐलान इस फैंसले का ऐलान इसी हफ़ते हो सकता है कड़ी से राजेसो विबाग और रसाइन और बरक फूर्ट समेट नोएड मंतराले के अधकारियों को अरोपची अनोचिप की रूप से मीटिंग करने को कहा गया है इस महीसले में के ऐलान से पहले पीम नेननोनी खुद खुद इस बात का ऐलान करेंगे तो दोस्तों सूत्रों के मताग भी बिजनेस टूडे को बताए गया है कि किसानों को फसल के लिए 4,000 रुपए पिर्थी एकर की दर से सीधे उनके बैंखातों में आर्थिंग मदद भेजी जाएगी तो दोस्तों ब्याज एक फसल लोन विकी सीमा 15,000 रुपए पिर्थी हेक्टर से बढ़ा कर एक लाग रुपए तक पिर्थी किसान कर दिया गया है अभी तक 4 फिसदी ब्याज दर की सबसिवी पर किसानों को फसल सिरण मिलता था लेकिन अब इस सोजना के तहते एक लाग रुपए मिलेगा तो दोस्तों केन सरकार यानि मोदी सरकार ने 10 लाग कड़ोर रुपए के पिर्थी सिरण के लक्ष को निर्दारित किया है इस से हासिल किया गया है तो दोस्तों इसमें से 70 फिसदी फसल सिरण के रूप में बाटा गया है कर्ज माफी में जो रहे ऐलानों के बीच कई बैंकों को किसानों को सिरण देना बंद कर दिया है जी हाँ दोस्तो अधकारियों को कहना है की नई होजना के लिए रास्ते खोलेंगे और उपच को पैदा करने के लिए कम लागत आएगा लेकिन इसमें मोधी सरकार की और से लाई जा रही नई होजना में सीधे किसानों के खाते में आर्थिक मदद भेजी जाएगी तो दोस्त आधार कार्ड फसल की मातरा जमीर का बिबनान अन इन सभी डेटा को फसल की बिक्री के समय एक खटक किया जाएगा के सरकार की सोजना ये ओजना तेलंगाना सरकार ने चलाई है तो दोस्तो अगर आप किसान है तो आपको चार हजार रुपए मिलेंगे पिरती महीना और आज नहीं पड़ेगा बोदी सरकार का किसानों को बहुत बड़ा तो पा है अब सभी किसानों कि को क्याती के लिए हरो सीजन में चार हजार रुपए पिरती एकर की दर से मिलेंगे तो दोस्तो अगर आप किसान हे तो कमैंड में जरूर बताएं और आपको मिलेंगे चार करें आपने अपना कीमती समय दिया अपका बहुत धन्य बाद थैंक्यू सो में